थीच एदेखवा ना लिखो एलेक्ट्र से एलेक्ट्र स्टेटिक पोर्स या फिर कूलंब्स पोर्स है एलेक्ट्र स्टेतिक फोर्स इनने मीडियम मैं अब अभी अब एता है कि को फोन्ट निकाल Warren तो हमको पता है वह प्थो एक तो अलोंग ना इन चॉइनिंग होता है सपियाँ के ल्ऄ स्कुआ दो सकते ही एप्सेराइन नौट क्या होदा था परमिटिविटी ओफ दा फ्री स्पेस या फेर वेक्यूम है न ठीक है यह सिच्वेशन होती थी पर अगर सोचो यह सिच्वेशन तो अब क्यों गई यह केस्व नाल लेते यह तो तब है जब हमने वेक्यूमें रखा शेस तो कि थैक जब उने वैंकिमर 50 तो यिसी प्सज़शन हो गई अगर माल लो हुतन है इन लो हम चैओंप सब्सक्र fällt गहले जो कि लिए 250 इन उसे पामी घड चेए वा ठेला रोट Şा इसी वी मीडिय में घड़ तक किसी भी मीडियम में रख गया कि मीडियम एसा नहीं है कि हर तरफ बलकुल न्यूट्रल है इस तरह नेगिटिव वाली चीज जाद होगी इस तरह पॉजिटिव वाली चीज जाद होगी तो मालो अगर तुमने पॉजिटिव चार्ज यहां पर रखा है और अब मुझे फोर्स निकालना है इन पर से टू बाले पर फोर तो नेगिटिव वाले इसके पास आके इस तरह से इसको सराउंड करनेंगे इस मॉली कुल को अगर नेगिटिव चार्ज होता तो हाइड्रोजन वाले इसकी तरफ आजाता और सेमचीर यहां पर भी होगी मतलब जब वैक्यूमें रख तो बहां पर तो कोई चार्जिस है न तो बात है कि अभी तो सिर्फ ये ढोना चार्जिस अब और भी बहुत सारे चार्जिस हैं जिनकी कुछ खतरसी Exclusive का सअ एक तो अब हमें निकाले रहे तो ञेखकर होगा तो आपर हम उन्कल के लिए永गा वह को फोège 4 अनिकाल के आजाए ऒल एपसर निकल है टन न difर नहरा एफसलोन क्या है कि पर्मेटिव योदा वाटर मतलब याद रखना है कि तुम्हें जब लिखते हो बनवाई फॉर पाई एफसलोन नौट अपसलोन नौट तभी लिखोगे तुम जब तुमने दोनों चार्जिस को वेक्टियूम में फिर एयर में रखा हुआ है एयर को अल्म ठीक है तो हर एक मीडियम के लिए अलग अलग होती है पर्मेटिविटी तो यह एफसलोन क्या हो गई एफसलोन इस दा पर्मेटिविटी उस मीडियम के पर्मेटिविटी है जिसमें तुमने रखा हुआ है अगर पानी है तो पानी के पर्मेटिविटी लोगे यह के लिए ठीक है तो इसको देखो लिखने के एक तरीका और होता है हम एक तरीका जैसे हम क्या करते थे अभी हमने स्पेसिफिक ग्राविटी करके टर्म डेफाइन करा था फिलूट में जब हम बाइन सी बाला चेप्टर पड़ रहे थे हम क्या करते थे पानी को एक बेस की तरह माल लेत और फिर-एयर को तो हर एक meडियum की यह में प्रमितिविटी को कि रिस्पेक्ट में देखते एं वैक्यूम के रिस्पेक्ट में दिखते हैं तो हमने एक निया टम डेफाइन करा यह आ पर इंपोर्टेन है जिसको उम बोलते हैं रिलेटेव परमिटि इसको हम रिलेटेव म एमेडिवी लेंगे या फिर डिट्रक कॉंस्टंट बोलेंगे उसको में डिफाइं कर रहे एप सो से मतलब परइडिवी टी इसको मालब दिफाइन करते हैं पर मिटिवी टीओ डिवाइड वाइड़ रहे पर्मेडिविटी ओफ स्पेस पिर वैक्रिंग तो यह यह के समझ ल यह नहीं लिखा मैंने क्योंकि के से अभी हम बन पाई फॉर पाई एप्सलों नोट को बता रहे थे और आगे जागे कैपसेटर वाले चेप्टर में हम डाइलेक्टर कॉंसेंट को के से रिप्रेजेंट करेंगे तो रेलेटेफ पर्मिटिवीटी को में लेख सकते हैं पर्मिटीवीटी ऑफ दा मीडियम भी रिप्रेजेंट टो यह विशाना हो जाएगा एफ्सलों आर इन्ट एफ्सलों अट्स आर का यूनित बता हूं यूनिट दैमिशन क्या लोग कि यूनिट लेट ना यह तक नश्य यह दियुनिट लेस है नाए इसके निकाल लीए न है थिक है तो इसको यह थरह से ले सकते हैं इसको इस तरीक ते रहे सकते हैं q1 q2 by r square 1 by 4 pi epsilon की जगेपन क्या लिख सकते है epsilon not into epsilon r इस तरह से लिख सकते है ठीक है अब दो चीज़े है इसको मैंने क्या लेखा है this is the net force on 2 हमने एक चीज पढ़ी थी जब हम coulomb force पढ़ रहे थे हमने का था कि वही जो coulomb force होता है जब हमने principle और superposition भी बोलते हैं जिसको जो coulomb force होता है it is independent of presence of any other charge दो charges की बीच में जो force लग रहा आता है उसको कोई फर्क नहीं पढ़ता बाकी दुनिया में कितने charge है और कहां पर है बाकी charges के आने से net force change होता है पर दो charges की बीच का force कभी change है नहीं करता कूलम force को कोई फर्क नहीं पढ़ता दो charges की बीच में तुमने क्या रख दिया है कितनी भी बड़ी infinite wall की रेट कर दो कोई फर्क नहीं पढ़ता दो charges की बीच में force हमेशा same रहता है तो अगर अभी में अगर वाटर वाले मीडिया में में मैं पूछूंगा force on two due to one कितना होगा तो वह अभी भी इतना ही होगा 1 y 4 pi epsilon naught q1 q2 y r square इन दोनों टम्स में फर्क समझा बहुत जरूर यह ठीक है वैक्यूम में यह दिक्कत नहीं आती है न क्योंकि वैक्यूम में तो epsilon r1 हो जाता है तो दोनों एक ही बाते हो जाती है समझ गे न में एफसलों नार बन हो जाएगा यह यह दिखते हैं न कौन सा डवल है कौन सा नहीं है पता है यह सई नहीं लग रही है नहीं क्यों है चला ठीक है क्या यह कंफिजन कदना को था है रहने तो तुम लोग समझाना पूर वेक्यूम पीदो और प्रेस पेस डालेक्री कॉंस्टेंट कितना हो जाता है वन अच्छा यह समझ में आया गया अगर मैं मैंने पानी के अंदर डाल दिया दोनो चार्जेस को अभी वी क्यूटू पे क्यूबन के कारण फोर्स उतना ही रहेगा तुम उसे पानी के अंदर रखो किसी भी चीज क कर दो या फिर कंड़क्टर की वॉल किरेट कर दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता दो चार्जेस के बीच का फोर्स हमेंसा साइम रहेगा किसी भी मीडियम में रखो उनको ठीक है पर इस पे नेट फोर्स चेंज कर जाएगा कि क्यूबन बाले के कारण जो फोर्स पहले था नेट फोर्स चेंज करेगा पर कूलम स्वर्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उन दोनों चार्जेस के बीच में जो फोर्स पहले था अभी वही रहेगा और नेट फोर्स चेंज कर जाएगा ठीक है बस इतना है लिखो इस तो यहां पर दो अलग लग पॉंट्स बताया है ना एक तो एक तो हमने बता है रिलेटिव पर मेंटिव वीडियो डियालेक्रिक कॉंस्टेंट को इंट्रोड्यूस कर दिया है ठीक है नोट लिखो जल्दी से वेंट टू चार्जेस और कैप्ट इन मीडियम देर म्यूच्वल फोर्स रिमेंस अंचेंज है बट नेट फ ल्काइश किसी मीडियम में रख दो तो नेट एलेक्ट येवीड क्या होजाएगी तो दिनको नेट एलेक्री फिद गोल रहा हूं है वेक्ट्यूम में जो थी तो लिखो कैसे से इसको तुम लिख रहहो है 1y4pi epsilon naught qy r square इसको कैसे लिखोगे 1y4pi epsilon naught epsilon r qy r square तो इसको ऐसे भी बोल सकते हो वेक्यूम में जो थी है ना ऐसे भी बोल सकते हैं जब तो मुझे किसी मीडियम में रख दोगे तो वेक्यूम में जो इलेक्टिक फील्ट थी उससे epsilon r times epsilon r के factor से कम हो जाएगी आ नहीं को देखो कोई डाउटे केस में देखो कोई teaching देखो कोई परिखेस में है है यह ही दोतरा है झाल